हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Rekha Recipe में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मखाने की खीर। मखाने की खीर आप पहले बनाए होंगे, लेकिन मैं ऐसा ट्रिक बताऊंगी जिससे कि हम खीर बिल्कुल गाढ़ी बनेगी और बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार होगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। मखाने की खीर बनाने के लिए सबसे पहले पैन को गर्म करें। पैन जैसे ही गर्म होता है उसमें एक चम्मच घी डाल दें। पूरा खीर में हम सिर्फ एक चम्मच घी ही यूज करेंगे। यहाँ पर यहीं पर इस घी में हम काजू डालेंगे। ये काजू हम गार्निश के लिए भून रहे हैं। यहाँ पर मैं सिंपल वाला तरीका बता रही हूँ जिससे कि एक ही पैन में आपका खीर बन जाए, ज़्यादा बर्तन नहीं लगेगा। काजू भूनने के बाद इसमें किशमिश डाल दें। किशमिश ऑप्शनल है, पसंद है तो डालें। किशमिश को भून लेंगे, फिर इसको निकाल के हम साइड में रख देंगे। तो इसको एक बर्तन में निकाल लें। भुने हुए काजू किशमिश को हम लास्ट में यूज करेंगे, तो इसको साइड में रख दें। इसी पैन में हम मखाना भुनेंगे।
आधे कप मखाना डालें। मखाने को हम तब तक भुनेंगे जब तक मखाने हाथ से टूटने न लगे। जब मखाना क्रिस्पी हो जाए वहाँ तक भूनना है मखाने को।
मखाने में मैंने ऊपर से घी नहीं डाला है, जो काजू भुने थे वो जो बचा हुआ घी है उसी में हम इस मखाने को भून रहे हैं। हम ज़्यादा घी इस्तेमाल नहीं करेंगे। और यहीं पर हम काजू डाल देंगे। तो यहाँ पर सात आठ काजू डाल दें। इन दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से भून लेना है। तो यहाँ पर आप एक मखाना को उठाकर ऐसे हाथ से तोड़ें, जब आसानी से मखाना टूटने लगे ना, इसका मतलब मखाना हमारा भून चुका है। मखाना देखने का यही तरीका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। अभी हमने आधा कप मखाना लिया है, इसको काजू के साथ भुना है, तो इसको हम साइड में रख देंगे। इस मखाने और काजू का हमें पाउडर बनाना है, तो इसको मिक्सी में डाल के इसको दरदरा पीस लें। अब इसी पैन में एक कप मखाना हम डालेंगे। इस मखाने को भी हमें भूनना है, बस हल्का सा रोस्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़्यादा भूनना नहीं है इसको, बस इतना तक ही भूनना है। अब इसको मैं दूसरे प्लेट में निकाल लूँगी और हम खीर बनाने की तैयारी करते हैं। तो इसको साइड में रख दें और इसी पैन में हम दूध डालेंगे। तो यहाँ पर डेढ़ कप मखाने के लिए मैंने दो कप दूध यूज किया है। अगर ऐसे नापेंगे तो आधा किलो दूध होगा।
मैंने यहाँ पर दूध को पहले से उबाल के रखा था। अगर आप फ्रेश दूध यूज कर रहे हैं तो दूध को पहले उबाल लें अच्छे से। दूध में जैसे ही ठीक से उबाल आता है, दूध को मीडियम आंच पे चार से पाँच मिनट अच्छे से पका लें। दूध जितना अच्छा से पकेगा खीर का स्वाद उतना ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पर मैं मखाना डाल दूँगी। मखाना डालने के बाद इसको ठीक से चला दें और पाँच मिनट इसको पकाना है। मखाने को पाँच मिनट ठीक से पका लेना है। तो पकने में पाँच मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। आँच को यहाँ पर मीडियम पर रखें और इसको लगातार चलाते रहें। यहाँ पर जैसे ही पाँच मिनट हो जाता है ना, तो इसमें हमने जो पहले काजू और मखाने को रखा था क्रश करके, वो डाल देंगे। जब हम काजू और मखाने को इस तरह से क्रश करके डालते हैं तो हमारा जो खीर है वो ठीक बनता है और काजू का जो स्वाद है वो दूध में बहुत ही अच्छे से मिल जाता है।
तो अगर आपको गाढ़ी खीर खानी है तो थोड़े से काजू और थोड़े से मखाने को अच्छे से क्रश कर लें या मिक्सर ग्राइंडर में पीस लें और जब खीर आधी पक जाए तो उसमें मिला दें। इसके बाद खीर को दो से तीन मिनट और पकाना है, उससे ज़्यादा नहीं पका। यहाँ पर मैं चीनी डाल दूँगी। चीनी यहाँ पर मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। मीठा आप अपने अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन आधा किलो दूध में दो चम्मच चीनी बिल्कुल परफेक्ट मिठास लाता है। तो इतना मीठा काफ़ी है। चीनी डालने के बाद एक डेढ़ मिनट और पका लेंगे। खीर को बनाने में जब एक बार दूध में उबाल आ जाए, उसके बाद आँच को मीडियम पर ही रखें और लगातार इसको चलाते रहें। यहाँ पर मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर मिला देती हूँ, ये ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो ज़रूर डालें। अगर इलायची पाउडर नहीं है तो यहाँ पर दो इलायची को तोड़ के डाल दें, इससे भी बहुत अच्छी खुशबू आएगी हमारी खीर में। बस इसको और नहीं पकाना है, यहाँ पर इसको ठीक से चला दें और अच्छे से मिलाने के बाद आप गैस को बंद कर दें। खीर हमारे बिल्कुल बन के तैयार है। इस खीर को आप व्रत में भी खा सकते हैं। पंद्रह मिनट में हमारी खीर बन के तैयार हो जाती है। भुने हुए काजू और किशमिश से गार्निश करें। यहाँ पे आप अपने मनपसंद के Dry Fruits से इसको गार्निश करें और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें।